हेलो, गुड आफ्टरनून। चलो बहुत बढ़िया। तो Economic Survey 2022 और 2023 का डिटेल्ड कंप्लीट एनालिसिस आज की क्लास में हम करेंगे। और आज की क्लास में मैं आपको क्या-क्या कवर करवाने वाली हूँ एक बार ये देख लो। सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगी कि Economic Survey शब्द का मतलब क्या है। What is this economic survey? It is a basic introduction. Then उसके बाद जो 2022-2023 के की टेक अवेज है Economic Survey के, वो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना सारे के सारे student. Vikas Kumar good afternoon, Shivani good afternoon. आपको पीडीएफ नहीं मिलता शिवानी, टेंशन मत लो, आज ही मैं आपको टेलीग्राम चैनल पे पीडीएफ शेयर करवाऊंगी, ठीक है। Hello Umar ji, hello hello everyone, hello natural blogs, hello everyone. भाई जल्दी से वीडियो को सारे के सारे स्टूडेंट लाइक और शेयर करो, ये आपका काम है, अपनी तरफ से लाइक एंड शेयर करना स्टार्ट कर दो। बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है और आज की क्लास हम काफी ज्यादा डिटेल में कॉन्सेप्ट पे जाके पढ़ेंगे और मैं कोशिश करूंगी कि आप सारे स्टूडेंट्स का इंटरेस्ट जो है वो इकोनॉमिक्स में इसी तरीके से रहे। कल की क्लास बहुत बेहतरीन गई थी, हमने बजट बहुत बेहतरीन तरीके से कंप्लीट किया था। स्टार्ट करते हैं हम आज के एनालिसिस से, ठीक है। ओके, Economic Survey, सबसे पहले what is the basic introduction या Economic Survey आखिरकार होता क्या है, ठीक है। तो the Economic Survey of India is an annual report released by the finance ministry. It details the state of the economic performance of the country in the past year. यानी सबसे पहले तो समझो, budget is for the coming financial year. Budget जब कभी भी अनाउंस किया जाता है वो किसके लिए अनाउंस किया जाता है? वो एक कमिंग फाइनेंशियल ईयर के लिए अनाउंस किया जाता है। But when we are talking about economic survey, economic survey एक कंप्लीट और डिटेल एनालिसिस होता है हमारे पास्ट ईयर का। तभी देखो लिखा है 2023 चल रहा है, but this is the economic survey of 2022 and 2023। यानी पास्ट फाइनेंशियल ईयर में हमारे इंडिया की ग्रोथ कैसी रही, जीडीपी कैसा रहा, अनएम्प्लॉयमेंट कैसा रहा, पावर्टी कैसी रही, एटसेट्रा एटसेट्रा। यानी कंप्लीट मैक्रो इकोनॉमिक्स के फिगर जो हैं वो Economic Survey में दिए जाते हैं। और Economic Survey को रिलीज किसके द्वारा किया जाता है? तो it is a annual report जिसको रिलीज करता है फाइनेंस मिनिस्ट्री। किसके द्वारा रिलीज करा जाता है? Finance ministry. तो पहला क्वेश्चन तो आपसे यहीं से पूछा जा सकता है कि Economic Survey कौन सी मिनिस्ट्री के द्वारा रिलीज किया जाता है, तो हम सबको पता होना चाहिए it is Economic Survey. कभी-कभी स्टूडेंट आरबीआई भी टिक करके चले जाते हैं, नहीं, not RBI, no, it is under the ministry of finance. Clear है? ओके है? चलो आगे बढ़ते हैं, हम नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। जब हम बात करते हैं ये सर्वे की, तो इस सर्वे में मैं जैसा कि मैंने आपको बताया कंप्लीट मैक्रो इकोनॉमिक्स के फिगर्स होते हैं।
मैक्रो इकोनॉमिक्स मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि हमारे नेशन से रिलेटेड जो भी चीजें होती हैं, नेशन की जीडीपी ग्रोथ कैसी जा रही है, हमारे नेशन का employment, unemployment level, poverty level, या फिर आप कह सकते हो health, education, industrial growth, export import, current account deficits, ये सब चीज कैसे चल रही है उसके बारे में ये एक एनालिसिस होता है। तो जाहिर सी बात है कि ये सारे जो टॉपिक्स मैंने बोले, मैंने आप लोगों को ऑलरेडी पढ़ा रखा है about the difference between micro and macro economics. तो Economic Survey क्या कवर करता है, तो माइक्रो की फिगर्स कवर करता है या मैक्रो की? तो Economic Survey मैक्रो इकोनॉमिक्स की डिटेल्ड कवरेज करता है, पास्ट वन ईयर की परफॉर्मेंस को मेजर करके हमें बताने का काम करता है, और साथ ही साथ ये हमारी कंट्री की क्या इकोनॉमिक प्रोग्रेस हुई है और आने वाले समय में क्या हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं, ये सारी चीजें Economic Survey हमें बताता है इन डिटेल। क्लियर है? ओके है? चलो आगे बढ़ते हैं। Economic Survey, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपको समझ में आना चाहिए। इसे प्रिपेयर्ड करता है economic division of department of economic affairs in the ministry of finance under the supervision of chief economic adviser of India. यानी इसे प्रिपेयर किया जाता है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा ही, लेकिन मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर एक डिपार्टमेंट है जिसे हम कहते हैं economic division of the department of economic affairs. Ministry of finance के अंदर ये आता है, ये Economic Survey को रिप्रेजेंट करने का काम करता है। Chief economic adviser of India के सुपरविजन में इसे कंप्लीट किया जाता है, इसे रिलीज किया जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड है, यहां से रिलेटेड आपके क्वेश्चन जरूर से बन सकते हैं, पूछा जा सकता है। क्लियर है? ओके। जो लिंक आप बताती हो वो पीडीएफ के लिए खुलता ही नहीं है। अच्छा ऐसा है क्या? सर्च करो, ऐसा करो, हमेशा सर्च कर लिया करो, टेलीग्राम चैनल पे सर्च कर लो, जो चैनल का नाम है ना इसी चैनल के नाम को एग्जैक्टली डाल के सर्च कर लो, आपको टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा। ठीक है, ओके, कूल है, चलो बहुत बढ़िया। चलो यहां तक सबको समझ में आ गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, प्लीज इसे नोट डाउन जरूर से करिएगा। ठीक है, किसके द्वारा रिलीज किया जाता है, किसके द्वारा प्रिपेयर किया जाता है, किसके सुपरविजन में रिलीज किया जाता है, कौन सी इकोनॉमिक्स की कवरेज देता है Economic Survey, अभी तक हमने इन बारे में बात करी। नेक्स्ट हम बात करते हैं इकोनॉमिक सर्वे ऑफ इंडिया हमेशा बजट के एक दिन पहले प्रेजेंट किया जाता है। ठीक है, union budget जिस दिन भी आता है वो हमेशा उससे पहले एक दिन पहले प्रेजेंट किया जाता है। लेकिन क्या आपको ये बात पता है कि सबसे पहला Economic Survey इंडिया का किस ईयर को प्रेजेंट किया गया? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड है। यहाँ पूछा गया है the first economic survey of India, यानी सबसे पहला Economic Survey हमारे इंडिया का कब प्रेजेंट किया गया है? तो the first economic survey of India ये प्रेजेंट किया गया था 1950 टू 51 के लिए, याद रखिएगा 1950 से 51। 1950 to 1951 the first economic survey of India was presented, ठीक है, याद रखिएगा। और यहाँ पर मैं आपको एक और बात बता दूं, आज तो Economic Survey union budget से एक दिन पहले प्रेजेंट हो जाता है, लेकिन पहले Economic Survey union budget के साथ ही प्रेजेंट किया जाता था। अब नेक्स्ट स्लाइड हम उसी के बारे में डिटेल बात करेंगे, ठीक है। हम बात करते हैं कि अगर हम पहले की बात करते हैं तो यहाँ लिखा हुआ है जैसे अप टू 1964, 1964 तक की कहानी ये थी कि ये जो Economic Survey था वो हमेशा union budget के साथ ही आता था, ठीक है। पहले it was with the union budget, यानी पहले ये union budget के साथ ही प्रेजेंट किया जाता है, लेकिन 1964 ऑनवर्ड्स यानी 1964 के बाद से इसे जो है बजट से डीलिंक्ड कर दिया गया, डीलिंक्ड कर दिया गया, यानी अब ये बजट के अलग रिप्रेजेंट होता है, बजट से एक दिन पहले रिप्रेजेंट होता है, ठीक है। तो the very basic idea about the economic survey, the basic introduction ये मैंने आपको यहाँ पर दे दिया है। नमस्ते दीक्षा सिंह, हेलो अनुराग, हेलो शिवानी, एवरीवन, नमस्ते संजय भाई, please like and share the video everyone. सारे स्टूडेंट, ये आपका काम है, आप जितना वीडियो को लाइक और शेयर करोगे उतने हमसे यहाँ पर स्टूडेंट्स जुड़ेंगे। तो अभी तक हमने बिल्कुल बेसिक इंट्रोडक्शन पढ़ा अबाउट द Economic Survey, कौन रिलीज करता है, कौन प्रिपेयर करता है, किसका सुपरविजन होता है, सबसे पहला Economic Survey कब प्रेजेंट किया गया, कब तक ये union budget के साथ मर्ज होके आता था, कब ये union budget से अलग आता था, ठीक है। Economic Survey हमें क्या बताता है, किस ईयर के लिए बताता है, एवरीथिंग मैंने यहाँ पर एक बेसिक आपको Economic Survey का आइडिया दिया। ये स्टैटिक पोर्शन है, लेकिन इससे रिलेटेड आप देखना कि आपके एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वालेकुम अस्सलाम यूसुफ, हेलो, ओके डन है।
यहां तक किसी को कोई डाउट है तो प्लीज पूछ सकता है। चलिए अब बात करते हैं इस बार के Economic Survey जो 2022-2023 आया है उसके की टेक अवेज क्या है, या फिर क्या आया है Economic Survey में, या क्या इंपॉर्टेंट है इस बार के Economic Survey में। ठीक है, तो हम की टेक अवेज या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को पॉइंट बाय पॉइंट जो है डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हमें डिस्कस करना है अबाउट दी जीडीपी ग्रोथ। सबसे पहले हमें किसके बारे में डिस्कस करना है? अबाउट दी जीडीपी ग्रोथ हमें डिस्कस करना है। तो जीडीपी ग्रोथ का ट्रेंड कैसा रहा? देखो, हमें पूरे Economic Survey में ट्रेंड से पता होना चाहिए कि ग्रोथ ऊपर जा रही है या नीचे, एम्प्लॉयमेंट ऊपर जा रहा है या नीचे, इंडस्ट्रियल ग्रोथ ऊपर हो रही है या नीचे, हेल्थ सेक्टर ऊपर जा रहा है या नीचे। बस हमको ये ट्रेंड्स पता होने चाहिए। फिगर्स ना भी याद हो कोई फर्क नहीं पड़ता। देखो, एग्जाम में एग्जैक्ट फिगर पूछी तो जा सकती है, मैं ये नहीं कह रही हूं कि बिल्कुल ही नहीं पूछी जा सकती, बिल्कुल पूछी जा सकती है, फिगर्स पूछी जा सकती है, लेकिन अगर हम बात करते हैं क्या ऊपर जा रहा है क्या नीचे, that trends जो है ना, ये जो हमारे ट्रेंड्स हैं ये हमें पता होना चाहिए। जैसे कि जीडीपी ग्रोथ की अगर हम बात करते हैं तो कहा जा रहा है बहुत सारी ग्लोबल अनसर्टेनिटीज आई। ठीक है, ग्लोबल अनसर्टेनिटीज जैसे कि रशिया यूक्रेन वॉर हिट करा, इसके अलावा जो है पेंडेमिक था, बहुत सारी ग्लोबल अनसर्टेनिटीज और स्लोइंग डाउन वर्ल्ड इकोनॉमी के बावजूद भी इंडिया की ग्रोथ जो है वो सॉलिड डोमेस्टिक डिमांड और कैपिटल इन्वेस्टमेंट में पिकअप के कारण जो है सपोर्टेड रही है। यानी अगर हम बात करते हैं कैपिटल इन्वेस्टमेंट की तो ग्रोथ देखा गया है कैपिटल इन्वेस्टमेंट में, और इसकी वजह से द ओवरऑल डिमांड राइसेस और डिमांड बढ़ा है, इसके कारण हुआ ये है कि जीडीपी में एक बेहतर सपोर्ट मिला है। तो बहुत सारा अनयूजुअल चीजें हुई हैं इस बार, लेकिन उसके बावजूद भी जीडीपी एक बेहतर ग्रोथ की तरफ इस बार के Economic Survey में दर्शाया गया है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो indian economy 2022-2023 में नियरली उसने क्या-क्या कर लिया है ये बताया गया है। रिकूप्ड व्हाट हैज लॉस्ट, यानी जो हमारी हानि हुई थी उसे क्या कर लिया है, उसकी भरपाई कर ली है। हानि किस चीज से भाई? रशिया यूक्रेन वॉर से, या फिर हानि किस चीज से? पेंडेमिक से। स्पेशली पेंडेमिक का जिक्र ज्यादा है, तो पेंडेमिक से जितना हिट हुआ था ना हमारी ग्रोथ में, हमने उसे रिकूप्ड कर लिया है। रिकूप्ड कर लिया है इसका मतलब है उसकी हमने भरपाई कर ली है। रिन्यूड व्हाट हैड पॉज्ड, यानी जो रुका था उसे दोबारा से प्रारंभ कर लिया है। भाई पेंडेमिक की वजह से बहुत सारी चीजों में रोक पड़ गई थी, मीटिंग्स नहीं हो रही थी, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इवेंट्स कैंसिल हो गए थे, तो बहुत सारी ऐसी चीज थी जो हमारी सालाना पार्ट रही थी, लेकिन बिकॉज ऑफ दिस या बिकॉज ऑफ एवरी अनसर्टेनिटीज हमने क्या किया, हमने उसे पॉज कर दिया। तो हमने कहा इस Economic Survey में हमने ये बताया कि हमने <clears throat> एक तो हमने रिकवर किया, दूसरा हमने जो कुछ रोका था उसे दोबारा से रिन्यू किया, उसे दोबारा से प्रारंभ किया और री एनर्जाइज। तो ये तीन वर्ड याद रखना, रिकूप्ड हुई है इकोनॉमी, रिन्यूड हुई है और री एनर्जाइज हुई है। ठीक है, ये तीन की टेक अवेज हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। हमारी इकोनॉमी रिकूप्ड हुई है यानी हमने हानि को भरपाई कर ली है। रिन्यूड हुई है, रिन्यूड का मतलब ये है कि जो रुका था, जो पॉज किया गया था, उसे दोबारा से क्या कर लिया गया है, दोबारा से स्टार्ट कर लिया गया है। और री एनर्जाइज का मतलब क्या है, री एनर्जाइज ऑलरेडी जो हमारा क्या था, स्लो डाउन आया था अर्थव्यवस्था में इन सब ग्लोबल अनसर्टेनिटीज के कारण, उसे दोबारा से हमने क्या किया है, री एनर्जाइज कर लिया है। ठीक है, तो ये थ्री आर याद रखेंगे। वालेकुम अस्सलाम तंसीम, हेलो हेलो उमेश भाई, प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर करो एवरीवन। गाइस ये आपका काम है, आप जितना वीडियो को लाइक और शेयर करोगे उतने हमसे स्टूडेंट्स यहाँ पर जुड़ेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और हम बात करते हैं अबाउट दी इन्फ्लेशन। इन्फ्लेशन के बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो आरबीआई ने प्रोजेक्ट किया हेडलाइन इन्फ्लेशन आठ परसेंट फाइनेंशियल ईयर 2023 के लिए, जो कि उनके कंफर्ट जोन से बाहर है, यानी in inflation there is a upward trend. अब यहां पर हेडलाइन इन्फ्लेशन वर्ड आ गया। अब इसके लिए मैंने तुम लोगों को कितना डिटेल से इन्फ्लेशन का टॉपिक पढ़ाया है, हाँ या ना करो। डिटेल से मैंने इन्फ्लेशन का टॉपिक पढ़ाया है ना। इन्फ्लेशन में मैंने आपको दो तरीके के इन्फ्लेशन बताए थे, हेडलाइन और कोर इन्फ्लेशन, याद करो बताए थे ना। हेडलाइन इन्फ्लेशन यहां पर देखो वर्ड आ गया। अब यहां पर हमको पता है कि क्या होता है हेडलाइन इन्फ्लेशन। अगर मैं आप सबसे पूछूं, मैं एक बार बता देती हूँ, शायद तुम लोगों को याद ना हो। तो हेडलाइन इन्फ्लेशन क्या होता है, ये एक शॉर्ट टर्म यानी छोटे समय के लिए इन्फ्लेशन का कैलकुलेशन होता है, जिसमें फूड और एनर्जी, ये क्योंकि वॉलेटाइल प्राइसेस है, ये भी इंक्लूड होते हैं।
तो कोर इन्फ्लेशन लॉन्ग टर्म होता है जिसमें वॉलेटाइल प्राइसेस इंक्लूड नहीं होते हैं, बट हेडलाइन इन्फ्लेशन जो है ये शॉर्ट टर्म इन्फ्लेशन होता है, इसमें वॉलेटाइल प्राइसेस इंक्लूड होते हैं। तो आरबीआई ने प्रोजेक्ट किया जो हमारा हेडलाइन इन्फ्लेशन है जो इंडिया अफोर्ड कर सकता है वो दो से छह प्रतिशत के बीच में ही अफोर्ड कर सकता है। लेकिन इस बार का हेडलाइन इन्फ्लेशन फाइनेंशियल ईयर 2023 के लिए बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। हमारा जो कंफर्ट जोन है दो से छह प्रतिशत, उससे बाहर आठ प्रतिशत तक हेडलाइन इन्फ्लेशन आने की संभावना है, यानी हमारी मार्केट में महँगाई ग्रो होने वाली है, ऐसा Economic Survey में बताया गया है। क्लियर है? ओके है? डन है? ठीक है, आगे बढ़ते हैं और हम नेक्स्ट बात करते हैं। ठीक है, सॉरी, ओके, अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी की बात करते हैं। Economic Survey ने कहा है एम्प्लॉयमेंट लेवल जो है वो राइजन हुआ है करंट फाइनेंशियल ईयर में। तो याद रखना यहां पर क्या हुआ है, यहां पर एम्प्लॉयमेंट जो है Economic Survey के हिसाब से जो हमारा करंट फाइनेंशियल ईयर है ना 2022-2023 जो अभी चल रहा है, उस फाइनेंशियल ईयर के लिए जो एम्प्लॉयमेंट रोजगार लेवल है वो पिछले के मुकाबले बढ़ता हुआ दिखाई दिया है। यानी अगर हम बात करते हैं ऑलरेडी जो फाइनेंशियल ईयर्स की है, उन फाइनेंशियल ईयर्स की बात करते हैं तो पेंडेमिक की वजह से काफी ज्यादा बेरोजगारी आई थी, लेकिन now the employment level has been increase. यानी अगर हम बेरोजगारी की बात करते हैं तो बेरोजगारी जो है वो घटी है और रोजगार एम्प्लॉयमेंट लेवल जो है वो करंट फाइनेंशियल ईयर का बढ़ा है। क्लियर है? इतना समझ में आया? भाई जितने स्टूडेंट वॉचिंग है सबके सब प्लीज वीडियो को लाइक और शेयर करो एवरीवन। ओके नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। हेल्थ सेक्टर एक बार ध्यान से देखो। <clears throat> According to the recent released economic survey 2022-2023, कहा गया है कि almost half of all wealth या sorry health spending in India is still paid by the patient themselves. Although this has a dropped, this has dropped as the government shares of spending went significantly up after 2013 to 14. यानी क्या बताया गया है हेल्थ सेक्टर के लिए, बताया ये गया है कि हमारे हेल्थ सेक्टर में करंटली देखा ये जा रहा है कि जो भी हेल्थ में खर्चा है वो ऑलमोस्ट हाफ जो है पेशेंट खुद बियर कर रहे हैं। हालांकि ऐसा नहीं होना चाहिए, कहा गया है ऐसा नहीं होना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर हम ये देखें कि गवर्नमेंट का जो शेयर ऑफ स्पेंडिंग है हेल्थ सेक्टर में 2013 और 14 के बाद से लेकर अगर अब तक हम बात करें 23 तक की, तो ये बहुत ज्यादा बढ़ चुका है। यानी सरकार हेल्थ में बहुत ज्यादा खर्चा कर रही है अपनी तरफ से, लेकिन उसके बावजूद भी हम ये देख रहे हैं कि जो बिल्स वगैरह हैं या जो हेल्थ पर खर्चा है वो ऑलमोस्ट हाफ तो जनता अपनी जेब से पे कर रही है। तो आखिरकार ये पैसा जा कहाँ रहा है, जो सरकार खर्चा कर रही है आखिरकार वो पैसा जा कहाँ रहा है। तो ये एक चीज बताई गई है हेल्थ सेक्टर में कि ऑल्दो हमने ये देखा है कि 2013 से 14 के दौरान जो है उसके बाद अगर देखा जाए तो उसके बाद से सरकार का हेल्थ सेक्टर में खर्चा बहुत ज्यादा बढ़ गया है, लेकिन उसके बावजूद भी जो हेल्थ की स्पेंडिंग है वो ऑलमोस्ट हाफ जो है पेशेंट खुद बेयर कर रहा है। यानी ये एक क्वेश्चन मार्क है कि where is all these expenses going, यानी ये पैसा आखिरकार जा कहाँ रहा है। ठीक है, ओके है, चलो आगे बढ़ते हैं हेल्थ के बारे में और बात करते हैं। भाई अगर हम देखते हैं तो जैसा कि मैंने कहा गवर्नमेंट हेल्थ एक्सपेंडिचर जो है वो ग्रोथ की ट्रेंड पे दिखाया गया है, यानी प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर से इस फाइनेंशियल ईयर में सरकार ने और ज्यादा हेल्थ पर खर्चा किया है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं, ये एक स्कीम है जो कि है आयुष्मान भारत जन आरोग्य योजना, इसने अपना टारगेट मेट नहीं किया है फॉर द फाइनेंशियल ईयर 2022-2023, यानी यहाँ पर जो हमें टारगेट दिया गया था वो टारगेट अचीव नहीं हुआ है। नेक्स्ट कहा गया है जो ओवरवेट रेट चिल्ड्रन के हैं, यानी अंडर फाइव जो चिल्ड्रन ओवरवेट है और जो मेन और वुमेन में जो ओबेसिटी है, मोटापा है, ओवरवेटनेस है, वो बढ़ी है। ठीक है, which is a serious problem for India. आजकल तुम यही सुन रहे हो न्यूज में, यंग यंग लोग जो हैं वो हार्ट अटैक से जा रहे हैं। इसके अलावा हमने ये देखा कि अभी एक रीसेंट सर्वे के अकॉर्डिंग जो है इंडिया में से 10 में से 8% जो है वो कैंसर रिस्क में पल रहे हैं। तो ये एक बहुत नेगेटिव इफेक्ट है हेल्थ पर, और ये शुरू हमारे लिए क्या है, ओबेसिटी से। तो कहा गया है कि मेन और वुमेन की जो ओबेसिटी रेट है वो भी बढ़ा है, यानी उनके बीच में मोटापा बढ़ा है, और जो ओवरवेट चिल्ड्रन है, 5 साल से कम बच्चों में जो मोटापा है वो भी रेट बढ़ा है, which is a matter of concern in the health sector. Clear है? क्लियर है, हाँ या ना? गुड, क्लियर, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट हम एजुकेशन सेक्टर की बात करते हैं। कहा गया है गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर डिक्लाइन हुए हैं, हेल्थ सेक्टर में गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर क्या हुए हैं, बढ़े हैं, लेकिन एजुकेशन सेक्टर में अगर हम बात करते हैं तो गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर घटा है, या फिर आप कह सकते हैं डिक्लाइन हुआ है। कोविड ने वर्सन किया है ड्रॉप आउट रेट्स, यानी कोविड की वजह से ड्रॉप आउट रेट्स और ज्यादा बढ़ गए हैं।
2013 से 14 और 21 से 22 के बीच में जो टोटल नंबर ऑफ स्कूल्स हैं वो कम हुए हैं, 15.2 लाख से कम होकर 14.9 लाख हो चुके हैं। यानी ड्रॉप आउट रेट्स बढ़ गए हैं कोविड के बाद से। टोटल नंबर ऑफ स्कूल्स घट गए हैं, पहले 15.2 लाख स्कूल थे, अब बताया जा रहा है 14.9 लाख स्कूल हैं। साथ ही साथ जो गवर्नमेंट की एक्सपेंडिचर है इन द एजुकेशन सेक्टर वो भी ड्रॉप हुई है, ठीक है। तो एजुकेशन में ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो हमें पता होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, लेकिन अगर हम वहीं पर हायर एजुकेशन की बात करते हैं, ये तो रही स्कूल का ड्रॉप आउट रेट्स रहे, ठीक है, लेकिन अगर हम हायर एजुकेशन की बात करते हैं तो एनरोलमेंट्स जो है वो बढ़ते हुए दिखाई दिए। तो कितना नियरली 4.1 करोड़ एनरोलमेंट हुए हैं in the financial year 2021 from 3.9 crore in 2019-20, यानी 3.9 करोड़ से 4.1 करोड़ एनरोलमेंट हो चुका है in the what higher education sector. Higher education sector में ये क्या हो गया है, इंक्रीज कर गया है, यानी बढ़ गया है। हायर एजुकेशन सेक्टर में और भी अच्छी चीजें देखने को मिली है, जैसे कि मेडिकल कॉलेजेस बताए गए हैं 2014 में 387 रहे हैं और वो बढ़कर 648 हो गए हैं 2022 में। यानी हायर एजुकेशन में हमने काफी अच्छी ग्रोथ देखी है। मेडिकल, आईआईटीज और आईआईएम्स तीनों बढ़े हैं। कहा गया है मेडिकल कॉलेज जो 2014 में सिर्फ थे 387 थे इंडिया में, ऑलमोस्ट जो है वो जो है उसमें हमने 30 से 40% की बढ़त देखी है। यानी अब मेडिकल कॉलेजेस जो है वो 648 है 2022 में। क्लियर है? ओके है। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं आईआईटीज और आईआईएम्स के बारे में, तो आईआईटीज की भी इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी भी बढ़ा है, जो कि 16 थे, ठीक है, 2014 में, वो अब बढ़ के 23 हो गए हैं 2022 में। इसी से आईएम्स की अगर हम बात करें तो आईएम भी पहले सिर्फ 13 थे, अब हायर एजुकेशन में आईएम भी बढ़ गए हैं और वो 13 से कितने हो गए हैं, 20 हो चुके हैं, ठीक है। तो ये है हमारे लिए क्या trends in the education sector. Schooling में खराब हुआ है तो ड्रॉप आउट रेट बढ़े हैं, but in the higher education हमने एक ग्रोथ का ट्रेंड देखा है, ठीक है। नेक्स्ट इंडस्ट्रियल सेक्टर्स में क्या रहा है, इंडस्ट्रियल सेक्टर की बात बताते हैं तो बहुत ही एक सेलिब्रेशन वाली बात यह है कि 75 साल हो चुके हैं इंडिपेंडेंस के, और इस 75 सालों में इंडिया जो है वर्ल्ड की पांचवी सबसे बड़ी इकोनॉमी बना है, ठीक है। मैं देख रही हूँ यहाँ पर तुम सारे के सारे वीडियो को ना लाइक कर रहे हो, क्या शेयर कर रहे हो, क्या कर रहे हो भाई, भाई ना ही तुम सब वीडियो को लाइक कर रहे हो, ना ही तुम सब वीडियो को शेयर कर रहे हो, क्या बात हो गई। तो इंडस्ट्रियल सेक्टर में कहा गया है कि इंडिया अभी करेंटली फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है in the seventy fifth year of independence, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं डीपीआईआईटी ने स्टार्टअप्स को रिकॉग्नाइज किया है। उन्होंने कहा है जो मोस्टली स्टार्टअप्स है ना वो टीयर टू और टीयर थ्री सिटीज के हैं, यानी 48% जो हमारे स्टार्टअप्स हैं इंडिया के वो टीयर टू और टीयर थ्री सिटीज के स्टार्टअप्स हैं। और वही अगर हम बात करते हैं तो यहां पर इन स्टार्टअप से लगभग 2.69 लाख जॉब क्रिएट हुई हैं, जो कि एक बहुत बड़ा नंबर है, ठीक है। हालांकि हम टीयर वन से बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशन रखते हैं, बट कहा गया है कि startups are from tier two और टीयर थ्री, और इनसे जो जॉब का क्रिएशन हुआ है वो लगभग 2.69 लाख जॉब जो है वो स्टार्टअप्स के थ्रू जो है वो आगे बढ़ाई गई है। तभी जो है स्टार्टअप्स पर हमेशा इस बार के बजट में भी काफी ज्यादा फोकस किया गया है, उनके लिए काफी इनकम टैक्स वगैरह में भी छूट दी गई है because startups are doing good in our economy, ठीक है, ओके है। नेक्स्ट और बात करते हैं माइक्रो स्मॉल और मीडियम इंटरप्राइजेस को क्रेडिट फ्लो बढ़ा दिया गया है emergency credit link guarantee scheme के अंदर। तो जो emergency credit link guarantee scheme है ना, उसके अंदर माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस का क्रेडिट फ्लो जो है वो बढ़ा दिया गया है, यानी अब ज्यादा पैसा मिलेगा माइक्रो स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस को, ज्यादा पैसा मिलेगा तो उनमें ज्यादा ग्रोथ के चांसेस होंगे। क्लियर है? इतना समझ में आया यहां तक के? हाँ जी गाइस, इतना समझ में आया? बहुत बढ़िया। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं capital expenditure target. Capital expenditure target जो है, जो कि प्राइवेट इन्वेस्टमेंट्स को स्टिमुलेट कर रहा है, उसका बजट टारगेट 7.5 लाख करोड़ था, जो कि कहा जा रहा है एक्सपेक्टेड टू बी मेट, यानी जो हमारा कैपिटल एक्सपेंडिचर हमें करना था और जिसमें प्राइवेट इन्वेस्टमेंट्स को भी हमें स्टिमुलेट करना था, तो ये जो कैपिटल इन्वेस्टमेंट है 7.5 लाख करोड़ के टारगेट से सरकार कह रही है ये टारगेट हम अपना इस फाइनेंशियल ईयर मेट कर लेंगे, यानी target is achieved in this sector. Clear है? तो कैपिटल एक्सपेंडिचर ऑन पॉइंट है, कैपिटल एक्सपेंडिचर सरकार कह रहा है बिल्कुल सही रफ्तार से चल रहा है। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट इनफ्लोस, यहाँ पर ट्रेंड क्या बताया गया है, रैपिड इंडियन इकोनॉमिक ग्रोथ के कारण और इनहांस बिजनेस एनवायरनमेंट के कारण जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट फ्लो है हमारे इंडिया में वो क्या होगा, बढ़ेगा आने वाले महीनों में। यानी आने वाले महीनों की एंटिसिपेशन दी गई है। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट मतलब क्या होता है, अगेन इसके लिए मेरी इकोनॉमिक्स की क्लास देखना जरूरी है। अब यही चीज है, यहाँ मैं Economic Survey पढ़ा रही हूँ, पढ़ा रही हूँ तो इसमें ये कॉम्प्लिकेटेड वर्ड्स आ रहे हैं, तो हमें पता होना चाहिए ना कि इन शब्द का मतलब क्या है। तभी मैं आपको इकोनॉमिक्स की क्लास डिटेल में पढ़ाती हूँ, ताकि जब कभी भी ऐसे कोई सर्वे आए तो आप तुरंत समझ लो। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स यानी foreign investments in our India, तो ये फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स जो है, क्योंकि हमारा इंडिया इकोनॉमिक ग्रोथ की तरफ जा रहा है, that's why इन्हें भी इंक्रीज्ड दिखाया जा रहा है कि आने वाले फाइनेंशियल ईयर पे ये बढ़ने के चांसेस हैं, या फिर कमिंग मंथ्स में फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स क्या हो जाएँगे, बढ़ जाएँगे। लेकिन एक बार करंट का हाल देख लेते हैं कि अभी क्या है। तो अभी department of for promotion of industry and internal trade, DPIIT का फुल फॉर्म यहां पर लिखा हुआ है, department for promotion of industry and internal trade, इनके अकॉर्डिंग अभी अगर फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट इनफ्लो की इक्विटी देखें तो वो घटी है 14% से, ठीक है। तो अभी फिलहाल फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स का जो नंबर है, जो परसेंटेज है, वो घटा है, but in the coming financial year इन्हें क्या दिखाया जा रहा है, बढ़ता हुआ दिखाया जा रहा है, ठीक है। तो दोनों चीज यहाँ पर दी है कि कमिंग फाइनेंशियल ईयर में तो कम, अभी तो कम है, लेकिन आने वाले समय पे ये क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो सकता है, आने वाले समय में ये बढ़ सकता है। क्लियर है, ओके है, चलो बहुत बढ़िया। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, करंट अकाउंट डेफिसिट्स क्या बताए गए हैं। भाई सारे के सारे स्टूडेंट मैं क्या देख रही हूँ यहाँ पर ना, वीडियो को लाइक और शेयर बिल्कुल भी नहीं हो रहा है। भाई इतनी इंपॉर्टेंट Economic Survey मैं आपको करवा रही हूँ, तो एटलीस्ट कुछ तो इसकी कदर करो, वरना मैं क्या कहूँ, सोचूँगी, ठीक है। तो क्या कहा जा रहा है, करंट अकाउंट डेफिसिट भी बढ़ा है, ठीक है। तो करंट अकाउंट डेफिसिट 4.4% है हमारे जीडीपी का, ठीक है, जो कि पहले कहा जा रहा था, इससे पहले वाले क्वार्टर में अप्रैल जून के जो क्वार्टर था उसमें जीडीपी का 2.2% था करंट अकाउंट डेफिसिट, लेकिन जो इस क्वार्टर में, ठीक है, सितंबर वाले क्वार्टर में बढ़ गया है और वो 4.4% ऑफ द जीडीपी हो गया है। Again what is current account deficit ma'am, इसके लिए आपको मेरी इकोनॉमिक्स की क्लास देखनी जरूरी है जो रोजाना मैं आपको पढ़ाती हूँ, ठीक है, ओके। तो करंट अकाउंट डेफिसिट क्या हुआ है, बढ़ा है, याद रखिएगा। नेक्स्ट, रुपी कहा जा रहा है अभी भी डेप्रिसिएशन प्रेशर में रहने वाला है। अभी तक हमने क्या देखा, रुपी की वैल्यू बहुत गंदी तरीके से गिरी थी, बट आने वाले समय में इसमें कहा गया है कुछ खास सुधार की उम्मीद हमें नहीं है।
क्योंकि जिस तरीके का भी ग्रोथ का इंसेंटिव्स है या जिस तरीके से हम देख रहे हैं अपनी इकोनॉमी को, वो बहुत ज्यादा बेहतर तरीके से आगे नहीं बढ़ सकता अभी फिलहाल। दैट्स वाई जो अभी रुपी पर दबाव है वो बना रहेगा और रुपी जो है वो आने वाले समय में अभी भी डेप्रिसिएशन।